हेलो दोस्तों तो इलेक्शन कमीशन को हम पढ़ रहे थे, एक लेक्चर मैंने अपलोड किया इलेक्शन कमीशन का तो सेकंड लेक्चर में हम इसको आगे लेकर के चलते हैं इलेक्शन कमीशन को, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1992 में, ठीक है। ये इलेक्शन के बारे में क्या कहता है कि जो पंचायत और म्यूनसिपैलिटीज़ के इलेक्शंस होते हैं, ठीक है, वो इलेक्शन कमीशन नहीं करवाएगा, ओके। तो उसके लिए हमें किसको पढ़ना पड़ेगा, सेपरेट इलेक्शन कमीशन जो स्टेट का होगा, ठीक है। स्टेट इलेक्शन कमीशन को हम पढ़ेंगे तो उसमें आएगा पंचायत और म्यूनसिपैलिटीज़ के इलेक्शन के बारे में, ओके। और इलेक्शन कमीशन की बात करें तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर तो एक होगा ही होगा, तो उसके बाद और भी बहुत सारे इलेक्शन कमिश्नर होंगे, ठीक है। एक चीफ होगा और और भी बहुत सारे होंगे, और ये कौन डिसाइड करेगा, ये प्रेसिडेंट डिसाइड करेगा कितने होंगे, ठीक है। और ये प्रेसिडेंट डिसाइड करेगा कि टाइम टू टाइम वो डिसीजन लेकर कितने होने चाहिए कितने नहीं होने चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें 1950 से लेकर के 15 अक्टूबर 1989 तक ये सिंगल मेंबर बॉडी था, लेकिन 16 अक्टूबर 1989 से ये मल्टी मेंबर बॉडी बन गया। और ये क्यों बना, इसके पीछे भी एक रीज़न है। तो सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ 1988 को, ठीक है। इसमें जो वोटिंग एज जो थी वो 21 से 18 ईयर तक कर दी गई, ठीक है। तो ये ये अमेंडमेंट हुआ, ये फोर्स में कब आया, ये 1989 में, ठीक है। इससे क्या हुआ, बहुत सारे जो वोटर नहीं हो गए, ठीक है, उनकी लिस्ट मेंटेन करना, ठीक है, बहुत सारा काम पड़ गया। तो इसके लिए सिंगल सिंगल मेंबर बॉडी जो थी उससे कर, क्या कर दिया गया, मल्टी मेंबर बॉडी कर दी गई, ओके। उसके बाद 1990 में इसको फिर से सिंगल मेंबर बॉडी बना दिया गया। और फिर अक्टूबर 1993 में प्रेसिडेंट ने दो और इलेक्शन कमिश्नर जो थे वो ऐड किए, ठीक है, और अभी तक वही चल रहे हैं। अगर हम बात करें in case of different opinion, ठीक है, अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर के बीच में कुछ ओपिनियन में डिफरेंस आ रहा है, ठीक है, तो वो जो डिफरेंस है वो सॉल्व किस तरह किया जाएगा, वो मैटर को कौन डिसाइड करेगा, वो मेजोरिटी डिसाइड करेगी। मेजोरिटी मीन्स अगर तीन है, जो दो जिसको फॉलो करेंगे वही माना जाएगा, ओके। और अगर हम सैलरी की बात करें, इनकी बिल्कुल सेम सैलरी है जितनी सुप्रीम कोर्ट के जज की होगी, ठीक है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर की सेम सैलरी होती है जिस जितनी होगी सुप्रीम कोर्ट के जज की, ओके। और उसके साथ हम बात करें रिमूवल की कि इनको किस तरह से हटाया जाएगा, तो बिल्कुल सेम जैसे सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव किया जाएगा वैसे ही ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन को रिमूव किया जाएगा। या अगर वो मिसबिहेव प्रूव हो गए तब, जब इनकैपेसिटी, अगर ऐसा लगा कि वो काम अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं तो उनको रिमूव कर दिया जाएगा। उसके बाद अगर हम बात करें कि दोनों हाउसेज जब स्पेशल मेजोरिटी से रिजोल्यूशन पास करेंगी उसके बाद प्रेसिडेंट जो है वो उसको रिमूव कर सकता है। तो जो भी हमने रिमूवल पढ़े ये पढ़े चीफ इलेक्शन कमिश्नर के, ठीक है। लेकिन अगर इलेक्शन कमिश्नर को रिमूव करना है तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर रिकमेंडेशन देगा प्रेसिडेंट को, ठीक है, तो उसके बाद जो प्रेसिडेंट जो है वो रिमूव कर लेगा इलेक्शन कमिश्नर को, ठीक है। और उसके बाद है कि जो इलेक्शन कमिश्नर जो है ये एलिजिबल नहीं है वापस से रीअपॉइंट होने के लिए, ओके। दिनेश गोस्वामी कमेटी 1990 में इन्होंने रिकमेंडेशन दी थी इस कमेटी ने कि तीन मेंबर होने चाहिए, ठीक है, थ्री मेंबर की रिकमेंडेशन दी थी। तो उसके बाद थ्री मेंबर हुए भी इलेक्शन कमीशन में, ठीक है, दो मेंबर प्रेसिडेंट ने और ऐड किए, सिंगल मेंबर को वो मल्टी मेंबर बॉडी भी बनाया गया, ठीक है। तो ये कमेटी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, मैचिंग करके आते हैं क्वेश्चन। तो आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम नया टॉपिक लेकर के आएंगे। धन्यवाद।